सादर और हम सभी का दिन शुभ हो। आज 6 अप्रैल 2023 को नॉर्वे में ईस्टर है। आज का अवकाश अंग्रेजी में मॉन्डी थर्सडे के नाम से जाना जाता है। यह बाहर सुनसान लग रहा था, बिना बादल, बारिश और सूरज की रोशनी के। नॉर्वेजियन शहर के बाहरी इलाके में जहां मैं रहता हूं, अपार्टमेंट के पीछे बगीचे में अभी भी बहुत बर्फ है। इस समय तक दोपहर के 11 बज चुके थे और जलवायु 1 डिग्री सेल्सियस पर अपेक्षाकृत गर्म थी। मुझे अचानक अपने दिवंगत पिता की याद आ गई। मेरे पिता हमेशा हनोई फो पद्धति के अनुसार फो खाना बनाना पसंद करते हैं। जब मेरे पिता अभी भी जीवित थे तो वे अक्सर छुट्टियों में फो पकाते थे, क्योंकि उस समय मेरे पिता छुट्टी पर थे, घर का काम करने के लिए छुट्टियों में। उस समय मेरे पिता हमेशा हमें फोन पर बुलाते थे जब वह खाना बनाना समाप्त कर लेते थे। जब मैंने फो का एक कटोरा खत्म किया जिसे मेरे पिता ने पकाया था, तो वह हमेशा सवाल पूछता था, क्या यह स्वादिष्ट है? थू। मैं हमेशा जवाब देता हूँ, बढ़िया। मुँह तो कहता है, पर मन तुलना कर रहा है। पापा और माँ के बीच के पकवान अक्सर पकते हैं। मुझे खाना बनाना हमेशा से पसंद रहा है और खाने का स्वाद मेरे पिताजी का मेरी माँ के खाना पकाने से ज्यादा। अंदर की तरफ मेरे परिवार की वजह से जो उत्तर से है। मेरा मायका परिवार मध्य क्षेत्र से है। मैं उन लोगों को सलाह देता हूँ जिन्हें बीमारियाँ हैं, गुर्दा, फिर भोजन में नमक की मात्रा कम करें या नमकीन व्यंजन। आप लोगों के लिए छोटी सी बात, मेरी माँ चीनी है, इसलिए मैं बहुत नमकीन खाता हूँ। मैं लालसा कर रहा हूँ कि फोबो ने हनोई के तरीके से खाना बनाया। हमेशा की तरह जब मेरे पिताजी जीवित थे तब वे हमें पकाते और खिलाते थे। मैं अपने पापा से बहुत प्यार करता हूँ दोस्तों। फो हनोई वियतनाम की एक प्रसिद्ध डिश है जिसे बहुत से लोग पसंद करते हैं। यह कहा जा सकता है यह अधिक स्वादिष्ट होगा जब आप इसे अपने परिवार के आनंद लेने के लिए घर पर स्वयं पकाएंगे। गोमांस मीठा और पौष्टिक होता है। नूडल विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियों और जड़ी बूटियों की सुगंध के साथ समृद्ध शोरबा के साथ साथ चबाया और चबाया जाता है, जिसके बारे में बोलते हुए मैं पहले से ही भूखा हूँ। बहुत देर तक प्रतीक्षा न करें, चलो अभी रसोई में चलते हैं।
यहाँ हनोई में एक समृद्ध शोरबा के साथ स्वादिष्ट बीफ फो पकाने का तरीका बताया गया है। यह कहा जाना चाहिए कि फो एक स्वादिष्ट व्यंजन है, लेकिन यह प्रसंस्करण में काफ़ी सरल है। आज मैं साझा करता हूँ इस साधारण फो को कैसे पकाना है और इसे तुरंत करने के लिए रसोई में चलते हैं। सबसे पहले मैं अनुभाग देता हूँ सामग्री की तालिका। 1 पेश है हनोई बीफ नूडल सूप। 2 हनोई बीफ नूडल सूप और नाम दिन्ह बीफ नूडल सूप की तुलना करें। 3 बीफ नूडल सूप हनोई मानक को पकाने के निर्देश। मसाला पैक के साथ हनोई फो कैसे पकाने के लिए। 4 स्वादिष्ट और समृद्ध हनोई बीफ नूडल सूप पकाने का रहस्य। 1 पेश है Hanoi beef noodle soup. Hanoi beef noodle soup पहली बार फ्रांसीसी औपनिवेशिक काल से दिखाई दिया था। फो हनोई फो बोझ के रूप में जाना जाता है। चारों ओर घूमने वाले फो वेंडर छोटी गलियों में गूंजती आवाज के साथ यह उस समय हा थान का एक पुराना सौंदर्य बन गया। वर्तमान में हालांकि फो का बोझ अब उपलब्ध नहीं है, हनोई फो का अभी भी मूल्य है। हनोई फो अपने मीठे, स्पष्ट और समृद्ध शोरबा द्वारा प्रतिष्ठित, गोमांस की हड्डियों से उबालने के लिए धन्यवाद, चबाने वाले नूडल्स के साथ खाया जाता है। थोड़ा हरा प्याज, मिर्च, सिरका, हरी सब्जियां मिलाते हैं। जब एक बार खाएंगे तो आप कभी नहीं होंगे भूलने में सक्षम। 2 हनोई बीफ नूडल सूप और नाम दिन्ह बीफ नूडल सूप की तुलना करें। नाम दिन्ह बीफ नूडल सूप सतह पर हनोई बीफ नूडल सूप से अलग करना मुश्किल हो सकता है। हालांकि यदि आप सीजनिंग की कोशिश करते हैं तो आप तुरंत नाम दीन्हा बीफ नूडल सूप की खोज करेंगे। शोरबा बहुत गहरा है क्योंकि यह मछली की चटनी के साथ अनुभवी है और हनोई फो का शोरबा साफ होगा, स्वाद भी बार और कम वसा वाला होगा। हनोई के नूडल्स पतले और मुलायम होते हैं। हालांकि उबलते पानी के संपर्क में आने पर नूडल्स अभी भी सख्त हैं, लेकिन कुचले नहीं गए हैं। नाम दिन्ह के नूडल सूप के लिए यह मध्यम मोटाई के साथ बड़ा होगा, लेपित और हाथ से काटा जाएगा, इसलिए नूडल हनोई नूडल की तुलना में बहुत बड़ा है, जो मशीन द्वारा कटा हुआ है।
3. बीफ नूडल सूप हनोई मानक को पकाने के निर्देश। सीजनिंग पैकेट्स के साथ हनोई फो कैसे पकाएं। तैयारी 50 मिनट। प्रसंस्करण 120 मिनट। के लिए 4 से 5 लोग। मसाला पैकेट के साथ हनोई फो खाना पकाने के लिए सामग्री: 1 किलो गोमांस की हड्डी, 150 ग्राम गोमांस पपड़ीदार मांस, 150 ग्राम गोमांस पट्टिका, 1 प्याज, मसाले का 1 पैक। बीफ नूडल सूप पकाएं। अदरक पाउडर, मसाला, मछली सॉस, रॉक चीनी, नमक, काली मिर्च। चरण 1, सामग्री तैयार करें। आप दुर्गंध को खत्म करने के लिए नमक और सिरके के घोल में 1 किलो बीफ की हड्डियों को धोते हैं। इसके बाद आप इसे पानी के एक बर्तन में डाल दें और इसमें 2 ग्राम अदरक का पाउडर डाल दें। उबालने के लिए 5 मिनट प्रतीक्षा करें और ठंडे पानी से फिर से धो लें। चरण 2, शोरबा पकाना। 2 लीटर पानी के बर्तन में डालें, उबली हुई हड्डियों को डालें और धीमी आंच पर 2 घंटे के लिए उबालें। सतह पर झाग को छोड़ना याद रखें। पानी को पूरी तरह से ठंडा होने दें। फिर बर्तन में एक packet beef noodle soup, 150 gram beef encrusted meat डालें और 300 मिलीलीटर पानी डालें। 1 घंटे तक उबालना जारी रखें। फिर उन सभी को बाहर निकालें। क्रमशः 2.5 चम्मच रॉक शुगर, 1 चम्मच नमक और 2 चम्मच फिश सॉस के साथ सीजन करें। बीफ के ठंडा होने के बाद बीफ को पतले स्लाइस में काट लें। गोमांस के लिए आप इसे खाने के लिए पतले स्लाइस में काटते हैं। फो नूडल्स को उबलते पानी में डालें, फिर एक बाउल में निकालें। फिर बीफ के ऊपर कटा हुआ बीफ, प्याज का सिर, कटा हुआ प्याज डालें। अंत में उबलते शोरबा पर डालें। बस इतना ही, आप फो हनोई का आनंद ले सकते हैं। चरण 3, तैयार उत्पाद। जब आपके पास फो का कटोरा पकाने के लिए ज़्यादा समय नहीं है, तो मसाला के साथ हनोई फो पकाना सबसे अच्छा विकल्प है। फो जल्दी से पकाया जाता है और कम चरणों के साथ, और अभी भी स्वादिष्ट है, स्वाद से भरा हुआ है, मूल फो की तरह। आनंद लेना। फो स्वाद सुगंधित है, स्वाद कलियों को उत्तेजित करता है, बीफ मध्यम रूप से कोमल होता है, शोरबा मीठा और स्वादिष्ट होता है जब जड़ी बूटियों और सोई सॉस के साथ परोसा जाता है। स्वादिष्ट हनोई बीफ नूडल सूप पकाने का रहस्य।
शोरबा के एक अच्छे बर्तन का रहस्य गोमांस की पसलियों, ऑक्सलेट या गोमांस की हड्डियों को उबालना है। शोरबा को और अधिक प्राकृतिक बनाने के लिए आप गन्ने का एक टुकड़ा डाल सकते हैं, प्राकृतिक मिठास बनाने के लिए, कठोर नहीं। मांस और हड्डियों के आसपास के टेंडन आपको बहुत सावधानी से फिल्टर नहीं करना चाहिए क्योंकि यह प्राकृतिक मिठास खो देगा। ट्यूबलर हड्डियों में अक्सर दुर्गंध आती है, इसलिए आपको उन्हें अच्छी तरह से दुर्गंधित करना होगा ताकि गंध को पकड़ न सकें और उन्हें शोरबा में बना लें। दालचीनी, सौंफ, इलायची आदि जैसे मसालों के बिना हनोई बीफ नूडल सूप अपना विशिष्ट स्वाद खो देगा। उम्मीद है कि McDonields पॉडकास्ट से साझा करने के साथ यह आपको अपने परिवार और प्रियजनों का मनोरंजन करने के लिए सफलतापूर्वक एक स्वादिष्ट पारंपरिक हनोई फो बनाने में मदद करेगा। एशियाई या यूरोपीय केक बनाने के तरीके के बारे में अधिक विस्तृत जानकारी के लिए कृपया निःशुल्क परामर्श सहायता के लिए अपनी जानकारी नीचे रजिस्टर बटन में छोड़ दें। इस McDonields पॉडकास्ट को सुनने और इसका अनुसरण करने के लिए धन्यवाद। मैं आपसे अगले वीडियो सुनने के लिए उत्सुक हूँ। शुभकामना सहित McDonields पॉडकास्ट 6 अप्रैल 2023 को।